योग में पहला कंसेप्ट है। योग में पहला कंसेप्ट, जब भी हम कोई भी फिलॉसफी देते हैं या कोई भी टेक्निक किसी को देते हैं तो उसमें केवल पहले हम बहुत ऐसी मैसेज नहीं देते कि इमीडिएट इफेक्ट आ जाएगा, जबकि आ जाता है। बट अगर हम ऐसा मैसेज देंगे कि इमीडिएट इफेक्ट आ गया या आ जाएगा तो उसके दिमाग में सिर्फ इफेक्ट घूमेगा, रिजल्ट घूमता रहेगा कि हाँ रिजल्ट मिल रहा है, मिल रहा है, मिल जाएगा। और 10 दिनों में उसका फोकस रिजल्ट पर रहेगा, एक्शन पर नहीं रहेगा, इम्पेशेंट हो जाएगा। तो इसीलिए जितनी भी एक्सरसाइजेज हम प्रोवाइड करते हैं उसके साथ एक फ़िलासफ़ी ज़रूर होती है कि हम बढ़ाना क्या चाहते हैं उसमें सबसे पहले। तो एक्सरसाइज करना इम्पोर्टेंट नहीं है उतना जितना उसके साथ दे रहे हो। अगर वो एक्सरसाइज में इन्वॉल्व ही नहीं हो पाएगा तो रिज़ल्ट मिलेगा कैसे, है ना? तो रिज़ल्ट मिलने के लिए, रिज़ल्ट को प्राप्त करने के लिए आपको कुछ टर्म्स एंड कंडीशन होती हैं। आप में पेशेंस होनी चाहिए, आप में उस प्रेजेंट मोमेंट को फील करने की, इन्वॉल्व होने की, उस प्रेजेंट मोमेंट में गहराई से जाने की कैपेसिटी होनी चाहिए। मतलब एक सर्टेन कंसंट्रेशन स्पैन होनी चाहिए, है ना, सर्टेन लेवल का। अगर वो कंसंट्रेशन स्पैन नहीं है तो गड़बड़ है। कुछ जो अपने पुराने ऋषि लोग थे, सामान्य लोगों के लिए जो कंसंट्रेशन स्पैन बढ़ाने के लिए वो जल्दी रिजल्ट के बारे में कहते थे कि सब कुछ जल्दी मिल जाएगा आपको, बस कर लो। अब जैसे अनुलोम विलोम या नाड़ी शोधन के बारे में कहा जाता है कि नाड़ी शुद्धि प्राणायाम अगर 3 महीने कर लो तो आपकी नाड़ियाँ पूर्ण रूप से शुद्ध हो जाएगा, हर एक रोग ठीक हो जाएगा। किंतु ऐसा थोड़ी ना होता है, ऐसे होने लगे तो कोई बीमारी न रहे। पर अब नोट करो कि नाड़ी शुद्धि का प्राणायाम, जो नाड़ी वाला प्राणायाम हम करते हैं, उसमें अगर वो 3 महीने यही सोचता रहेगा कि हाँ ठीक हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, तो फिर इन्वॉल्वमेंट नहीं रहेगी फुल। अगर आप ढंग से नाड़ी शुद्धि प्राणायाम करो बिना ये सब प्रपंच बताए, बेनिफिट्स बताए, तो उसको फर्स्ट डे ही नींद आ जाएगी। जैसे प्राणायाम आप लोग करते हो तो आप करते करते आप कंप्लीट नहीं कर पाते प्राणायाम को, सो जाते हो आप। सो इसलिए जाते हो क्योंकि आप उसमें बहुत लेप नहीं लगाए हो, बहुत बेनिफिट्स के लेप नहीं लगाए हुए हो, आप उसमें सिर्फ इन्वॉल्व हो रहे हो, है ना। उस प्रेजेंट मोमेंट में क्या हो रहा है उसको देख रहे हो, ना कि रिजल्ट के बारे में सोच रहे हो। जैसे लोग पूजा करते हैं, पूजा करते हुए पूजा पे थोड़ी ना फोकस होता है, वो तो उस पर फोकस होता है कि ऊपर से बस आ जाएगा, मांग रहे होते हैं ना, उस पर फोकस होते हैं।
इसीलिए योग में ये सब टर्म्स एंड कंडीशन को पहले समझाया जाता है, फिर आसन, प्राणायाम और ध्यान ये सब करवाया जाता है, पहले नहीं, है ना। और बताओ कोई क्वेश्चन हो तो।
गुरुजी वही था मेरे को कि अ, एक हेल्दी इंसान कैसे योगा को स्टार्ट कर सकता है और उसे क्या करना चाहिए, मतलब एक रूटीन अपनी लाइफ में।
परफेक्ट हेल्थ के लिए 24 आवर अपने पास होते हैं, ठीक है ना।
हम्म।
नॉर्मली लोग सोचते हैं कि शायद आधा घंटा या 15 मिनट कर लेंगे, जो बहुत डिसिप्लिन्ड लोग होते हैं वो एक घंटा कर लेंगे तो वो 23 आवर्स उनके ठीक हो जाएंगे, है ना। जो बिलो नॉर्मल है वो, वो भी एक घंटे करने से रहे, वो भी एक घंटे नहीं करते, मतलब 24 आवर वो शायद किसी और फैंटेसी लैंड में रहते हैं, है ना। वो सोचते हैं कि बहुत बिजी हैं, वो काम में हैं, उनके पास टाइम नहीं है या उनका मन नहीं लगता, है ना। लेकिन परफेक्ट हेल्थ के लिए आपको 24 आवर में 24 आवर पर ध्यान देना पड़ता है, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि एक घंटा आप योगा कर लोगे तो बस हो गया। बहुत सारे लोग योगा करते हैं, अगर उनका रिपोर्ट निकालो तो सब बहुत सारे डिजीज़ मिलेंगे, है ना, फ्लक्चुएशंस मिलेंगे रिपोर्ट्स में। लेकिन 24 आवर का मतलब ये नहीं होता कि आप 24 आवर एक्सरसाइज करें, योग करें, ध्यान करें या वॉक करते रहें दिन भर, है ना, ऐसे नहीं होता। 24 आवर का मतलब ये है आप अपने ऊपर अलर्ट रहें, अवेयर रहें, मतलब डिसिप्लिन रहें। जैसे मॉर्निंग में उठें तो सबसे पहले आप ये देखें कि पानी पीना है, बॉडी को पानी देना चाहिए, बॉडी को ऑक्सीजन देना चाहिए, बॉडी को वो वो देना चाहिए जो नीडेड है उस समय। क्यों? क्योंकि वो फास्टिंग से उठा है, वो रात भर की फास्टिंग से उठा है। मान लो वो 10 घंटे की फास्टिंग कर लिया, अब फास्टिंग से उठेगा तो आप तुरंत उसको भोजन थोड़ी दोगे, उसको पानी दोगे ना, ऑक्सीजन दोगे, ताकि उसकी बॉडी में स्टिफनेस ख़त्म हो जाए, राइट। फिर, फिर उसको फिजिकल एक्सरसाइज दोगे, इमीडिएट उसको सोचने की जिम्मेदारी नहीं दोगे अभी कि सोचना शुरू कर दो, नहीं, उसको ऐसी जगहों पर इन्वॉल्व कराओ जो कि बॉडी को फास्टिंग से उठने पर सारी चीज़ें शुरू हो जाए। तो फास्टिंग से उठा, पानी पिया, थोड़ा प्राणायाम किया, डीप ब्रीदिंग किया, कुछ एक्सरसाइज किया, डिटॉक्सिफिकेशन हुआ उसका, टॉयलेट वॉयलेट गया, फ्रेश हुआ, फिर उसके बाद उसकी रियल लाइफ चालू होती। जैसे योग में क्या-क्या करना होता है परफेक्ट हेल्थ के लिए, सबसे पहली जो एक्सरसाइज हम मानते हैं काफ मसल्स की, जो काफ मसल्स है उसकी एक्सरसाइज सबसे इम्पॉर्टेंट है। वो इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि वो सेकंड हार्ट है ना। सेकंड हार्ट का मतलब दो एंगल से देखा जाता है, एक तो फिजिकल हार्ट, और एक दूसरा है इमोशनल पार्ट, है ना। जैसे कहते नहीं वो बड़ा हार्टी आदमी है, हृदय से बोलता है। अब हृदय की आवाज़ तो नहीं ना, पर हृदय से बोलता है कि मतलब बहुत इमोशनल है वो, सेंसिटिव है वो। तो जो सेकंड हार्ट में इमोशंस का आता है, इमोशंस और फिजिकल हार्ट, तो फिजिकल हार्ट को भी वो काफ मसल्स बेटर करता है। और साथ साथ अगर काफ मसल्स की अच्छी मूवमेंट हुई तो वो एंजाइटी या ओवर थिंकिंग को भी कंट्रोल कर लेता है, राइट, है ना। मैंने जो प्रयोग किया था, मैंने क्या, वो मेरे स्टूडेंट ने प्रयोग कर लिया। मैं तो ब्रीदिंग बिफोर स्लीप ब्रीदिंग बताता था, लेकिन वो मेरे स्टूडेंट ने जो कि सुसाइड अटेम्प्ट किया था कई, कि वो दस दस बीस बीस मिनट काफ मसल्स की एक्सरसाइज करते थे, हमारी वाली जो हील अप एंड डाउन वाली, और उसी से ठीक हो गई। स्लीप डिसऑर्डर और एंजाइटी और डिप्रेशन ठीक कर लिया। तो कहने का मतलब है कि अगर आप अपनी मॉर्निंग में ऐसी एक्सरसाइज कर लें जिससे आपका जो थॉट प्रोसेस है, रात से सो करके जब आप सुबह उठे और आपका माइंड ओवर एक्टिव हो रहा है और स्टमक भी ओवर एक्टिव हो रहा है, बॉडी के हर एक ऑर्गन ओवर एक्टिव हो रहा है, आप खाना भी देंगे उसमें, खाना भी तो भी जाएगा। उसके पहले पहले आप इस काफ मसल्स की एक्सरसाइज को करके माइंड को ओवर एक्टिव मत होने दो। माइंड को इतनी ट्रेनिंग दे दो कि वो चार छः दस घंटे तक कूल एंड काम रहे। क्योंकि आप जैसे उठे हो, आपके दिमाग में ऑफिस का भूत और घर का काम का भूत चालू हो गया है ना, ऑटोमेटिकली आ जाता है कि तेज़ी से काम करो। और कुछ आलसी लोग, जिसमें से हम सभी हैं, मान लो नौ बजे ऑफिस जाना है तो वो साढ़े आठ बजे ही उठते हैं कि बस साढ़े आठ बजे उठ के तुरंत मैनेज कर लूँगा। सात बजे नहीं उठेंगे, साढ़े आठ बजे दस पंद्रह मिनट पहले ही उठ करके और इतनी ताबड़तोड़ स्पीड में काम करते हैं। वो ठीक है, कभी-कभी कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर ऑल द टाइम नहीं हो सकता ना, ऑल द डे नहीं हो सकता, हमेशा तो आप नहीं कर सकते ना उसे। तो कहने का मतलब है कि आपके दिमाग में ओवर एक्टिव थॉट्स जितने चलते हैं उसको आप पहले ही कूल एंड काम कर दीजिए, मार दीजिए। जब आप उसको कूल एंड काम कर देते हैं तो आपके बॉडी के ऑर्गन सेटल हो जाते हैं, फिर ज़्यादा ओवर एक्टिव नहीं होने पाते। ये सबसे बड़ी हेल्थ की परिचायक है, परफेक्ट हेल्थ की, कि आप उसे ओवर एक्टिव ना होने दें। अगर ओवर एक्टिव होने दिया तो फिर वो दिन भर ओवर एक्टिव रहेगा। कोई भी थॉट अगर आप मान लो सुबह सुबह उठे और कोई एक थॉट अगर आपके दिमाग में चल गया सपोज, तो आप उसे कंट्रोल नहीं कर पाते घंटों घंटों, फिर उस पैटर्न को तोड़ नहीं पाते आप।
कभी कभी ऐसा होता है ना।
नॉर्मल ह्यूमन बीइंग पैटर्न को तोड़ नहीं पाता है, स्पेशली थॉट के पैटर्न को। तो थॉट का पैटर्न ही उस समय ना बनने दो, समझ गए ना। उस समय कोई भी थॉट का पैटर्न नहीं बनने दोगे तो बॉडी आपकी हाइपर मोड पे नहीं जाएगी।
अब आप कूल एंड काम हो करके एक्सरसाइज करिए। काफ मसल्स की एक्सरसाइज के बाद कुछ भी करो। हम लोग जो हैं स्पेशली काफ मसल्स की एक्सरसाइज को मॉर्निंग में बहुत रिकमेंड करते हैं। और दूसरा नेवल की, मतलब सेंटर ऑफ ग्रेविटी। तो बॉडी में जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है हमारी नेवल है, और ब्रेन में जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है वो पिट्यूटरी ग्लैंड है। तो मॉर्निंग में आप अपने काफ मसल्स की एक्सरसाइज करके हार्ट को नहीं बढ़ने दे रहे हो, मतलब फ्लक्चुएट नहीं होने दे रहे हो, और इमोशंस को फ्लक्चुएट नहीं होने दे रहे हो। तो ये आपकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी यहाँ की कूल एंड काम हो गई। और नेवल की हुई तो नेवल की आप कुछ ऐसी एक्सरसाइज कर लें जिसमें पेट की चाहे जो हो, प्राणायाम हो गया, जैसे उड्डियान बंद हो गया, स्लो कपालभाति, कपालभाति हो गई, लेकिन ये इंडिविजुअल पे डिपेंड करता है कि उसको कौन-कौन सी करनी है। सिटअप्स जैसे लोग कर लेते हैं, पश्चिमोत्तानासन हो गया, भुजंगासन हो गया, ये सारे आसन आपको आपके मिडिल रीजन के लिए होते हैं, मिडिल एब्डोमेन के लिए। तो मिडिल एब्डोमेन को जब आप सेट कर देते हो तो आपका दिन भर का डाइजेस्टिव सिस्टम भी ठीक रहता है, प्रॉब्लम नहीं आएगा। अब डे टाइम में, डे टाइम में आ जाओ, जब आप ऑफिस टाइम या घर में वैसे नॉर्मल रहते हो, उसमें एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि आपका थॉट प्रोसेस बहुत फ्लक्चुएट ना करे। परफेक्ट हेल्थ के लिए एक्सरसाइज से ज़्यादा थॉट और इमोशनल फ्लक्चुएशन का इम्पोर्टेंस होता है। अगर वो बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएटिंग मोड पर है तो आपको परफेक्ट हेल्थ नहीं मिल सकती। इसलिए दिन भर में आप जब भी आपके थॉट के या इमोशंस के पैटर्न चेंज हो, उसको वापस लाने में कोशिश करते रहिए। और ये दिन भर हम करते हैं, दिन भर कर सकते हैं। अब जैसे हम हैं, कोई Appointment पे बात कर रहे हैं, अब कोई चीज़ इरिटेशन हुई हमको, है ना। अब एक व्यक्ति हैं, उन्होंने कहा कि गुरुजी ऐसा है कि आपके एक्सरसाइज से हम ज़बरदस्त लाभ हुआ पंद्रह दिनों से, अभी तक किसी के प्रोग्राम से इतना लाभ नहीं हुआ। बड़ा बहुत अच्छी बात, हम तो खुश हो गए। फिर कहते हैं लेकिन अब समस्या है कि हम कर ही नहीं पाते उस एक्सरसाइज को, तो अब आप ये बताएं कि हम कैसे करें। इतने में हम इरिटेट हो गए। तो अब आप ये बताओ कि एक व्यक्ति को एक्सरसाइज दी जा रही है, उससे उसको सारी बेनिफिट मिल रही है, अब वो कह रहा है उस एक्सरसाइज को हम नहीं कर पा रहे हैं, उस एक्सरसाइज के लिए एक और एक्सरसाइज बताओ। अब उस एक्सरसाइज के लिए आप कौन सी एक्सरसाइज बताओगे, है ना। कर ही नहीं रहा है वो। अब पानी नहीं पी रहे हो आप, तो पानी के लिए नहीं पीने के लिए या पीने के लिए कोई एक्सरसाइज होती है क्या? कोई टेक्निक तो है नहीं ना बेटा। वो तो इच्छा है, आप आपको ये दिख रहा है कि ये फ़ायदा हो रहा है तब भी आप नहीं कर रहे हो, तो इसका मतलब है कि आप कहीं और किसी लैंड पर हो। तो हमने कहा ऐसा करो कि आप ना ही करो तो ठीक है, मेरे पास ऐसी कोई टेक्निक नहीं। अब जैसे मैं इरिटेट हुआ, नोट करो, ऐसा नहीं है कि गुरु या टीचर इरिटेट नहीं होता, रिएक्शंस नहीं होते। ये इसलिए बता रहे हैं क्योंकि आप लोग ऐसे किसी को सिंबल मत मानो कि किसी को कोई थॉट आता नहीं इधर उधर। इरिटेट हुआ तो अब उसको उसी समय कैसे काउंटर करो, ये टेक्निक है। जैसे ही कोई चीज़ आए उसको काउंटर उसी समय करो, वो इंतज़ार थोड़ी ना करोगे रात में हम ध्यान पे बैठेंगे तो वहाँ काउंटर करेंगे, सबको क्लीन कर देंगे, या मॉर्निंग में ध्यान पे बैठेंगे तो वहाँ क्लीन करेंगे, ऐसे थोड़ी ना होता है। उसी समय हैंडल करना होता है। तो जब उसी समय हैंडल, मैंने कहा कि ऐसा है कि आप, मैं ये भी बोल सकता था कि कुछ ऐसे मंत्र कर लो, कुछ ऐसी चीज़ें कर लो जिससे आप करने लगोगे, लेकिन मैंने नहीं बोला। हमने कहा वो गलत होगा। एक पचास साल के व्यक्ति या पैंसठ साल के आदमी को इस तरह की लैंग्वेज, छोटे बच्चे को तो आप बोल दो कि जाके भगवान के पास हाथ जोड़ लो, करने लगोगे। हालांकि वो मेरी फिलॉसफी नहीं है इस तरीके की, लेकिन हमने कहा ऐसा है कि आप छोड़ दो और मेरे पास ऐसी कोई टेक्निक नहीं है कि आप करने लगो। जो आदमी आँख उसकी दिख रही है, आँखों में उसके प्रकाश है और कहता है कि मैं देखने नहीं चाह रहा हूँ, तो उसको मैं कैसे बताऊं कि तुम देखो, तो वो अंधा ही बनना चाह रहा है, तो उसका इलाज नहीं है मेरे पास। तो हालांकि वो करने लगे बाद में, पर आप जब उसी समय कोई भी थॉट आएगा उसी समय काउंटर शुरू करोगे तो धीरे-धीरे यही ट्रेनिंग आपको लॉन्ग टर्म में बेनिफिट दे जाएगी। फिर थॉट आएगा ही नहीं, बहुत सारे थॉट बंद हो जाएंगे, क्योंकि काउंटर करना सीख लिया ना आपने।
गुरुजी, काउंटर करने के लिए आपको कुछ बोलना पड़ेगा या हम बिना बोले भी उसको काउंटर कर सकते हैं?
नहीं, बिना बोले भी काउंटर कर सकते हैं।
आप कोई एक ऐसे रिलेशन में हो जहां आप बोल नहीं सकते हो, वो आपसे बड़े हैं या आपके रेस्पेक्टेड जो भी कुछ भी है, उन्होंने आपको चीखना चिल्लाना किसी भी रीजन से शुरू किया, बट आप ऐसी पोजीशन में हो कि आप उनको वो क्या।
हाँ, इंटरनली काउंटर कर लो। दो टेक्निक होती है। अब जैसे मान लो हम किसी ऐसे स्थान पर हैं जहां हम बोल सकते हैं, काउंटर कर सकते हैं, वहां काउंटर कर लो। किसी ऐसे स्थान पे हैं जहां काउंटर नहीं कर सकते, तो वहां पर अपने आप को न्यूट्रलिटी सिखाओ कि हम न्यूट्रल कैसे हों। नोट करो, जैसे यहाँ पर आप मेरे स्टूडेंट हो, आपने कुछ बोल दिया, वहाँ मुझे बोलने का हक है, ठीक है ना, हमने बोल दिया उसको, अपनी फिलॉसफी दिया अपने हिसाब से। हो सकता है कल वही सेम सिचुएशन घटे तो कल कुछ और बोल दें, क्योंकि आप नई नई चीज़ें निकाल रहे हो, अपने को अपग्रेड कर रहे हो। एक ऐसी सिचुएशन है, मान लो मेरे पिता हैं, अब उन्होंने कुछ बोल दिया, तो पिता के सामने आप काउंटर तो करोगे नहीं ना, क्या बोलोगे आप? गुरु के सामने क्या काउंटर करोगे? गुरु के सामने तो कर भी सकते हो, अब पिता के सामने, माता पिता के सामने नहीं बोल सकते। तो वहाँ पर सेपरेट और न्यूट्रल कैसे हो, तो वहाँ ये मत देखो कि हम गलत कर रहे हैं, वहाँ पर हम न्यूट्रल हो जाएं। न्यूट्रल का मतलब नो थॉट जोन पे चले जाएं, कि हम ये नोटिस करें कि हमको कहीं रिएक्शंस नहीं हो रहे हैं इंटरनली, कैसे रिएक्शन लेस स्टेट में जा सकते हैं। तो आपको हर जगह तो ट्रेनिंग मिल रही है ना। देखो बेटा, हर एक व्यक्ति की अपना थॉट प्रोसेस होता है, ज़रूरी नहीं कि आपका जो थॉट प्रोसेस है वो आपके भाई का हो, है ना। इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि अगर वही सेम हो तो ठीक है, नहीं तो उसको गोली मार दो, ऐसा तो हो नहीं सकता, है ना। तो आप इस आधार पर ये सोच करके कि हर एक व्यक्ति का अलग है तो हम क्यों उसमें बहुत ज़्यादा रिएक्ट करें, हम न्यूट्रल होना भी तो सीखें। हमको न्यूट्रल होना भी सीखना चाहिए। ये ट्रेनिंग होती है माइंड की, पॉजिटिव नेगेटिव फिर उसके बाद न्यूट्रल। तो पॉजिटिव नेगेटिव एक पार्ट में जाता है और न्यूट्रल होना एक पार्ट में।
ये हम उससे सीख रहे हैं जब हम पेन हो रहा है बट हम उसको, जो आप बताते हैं ना कि आप अपने सेंसेस को सेपरेट करो, it's the training for this also ना कि आप सेपरेशन सीख रहे हो, बॉडी के एक पार्ट पर पेन है बट आप फिर भी सेपरेशन।
हाँ, सेपरेशन सीख रहे हो और क्या। हाँ, सेपरेशन आपको सीखना ही पड़ेगा। अब जैसे सेपरेशन आप नींद में जाते हो तो सेपरेशन ही तो सीखते हो, लेकिन चूंकि आप या हम सभी इतने इग्नोरेंट हैं कि हम उस सेपरेशन के प्रोसेस को नहीं समझ पाते, अचानक पलटा अल्टा पलटा करते रहते हैं, गायब हो जाते हैं। अगर उस स्टेप बाय स्टेप के प्रोसेस को समझने लगे, हर एक आदमी के जीवन में होता है, कभी न कभी वो अनुभव कर रहा होता है इसको, धीरे धीरे वो नींद में जा रहा होता है और लास्ट में उसको खर्राटे का भी अनुभव होता है कि सांस में अपनी आवाज़ सुनने लगता है वो, फिर वो गायब होता है। लेकिन उस प्रोसेस को बहुत कम अनुभव करता है, साल दो साल में कभी अनुभव कर लिया, नहीं तो कभी होता ही नहीं। तो जब आप स्टेप बाय स्टेप सेपरेशन को अनुभव करते हो, न्यूट्रल होने को अनुभव करते हो, और ये प्रैक्टिस से ही होता है, बिना प्रैक्टिस के तो होगा नहीं।
हम्म,
अब कभी कभार बाई लक हो गया तो ठीक है, तो उसको लेकर के तो थोड़ी ना आप कोई कल्याण होगा, लेकिन प्रैक्टिस से ज़्यादा होता है, प्रैक्टिस से आप उसको अप्लाई करा सकते हो। तो जब आप रूटीन में प्रैक्टिस करते हो, डे टाइम रूटीन, और डे टाइम में अपने पास बहुत सारी चीज़ें होती हैं। ऑफिस में कितने बवाल होते हैं, ऑफिस में मान लो कोई कह रहा है जल्दीबाजी करो, जल्दी से काम इसको ख़त्म करो, तो आपके पास टाइम तो मिल गया ना कि आप जल्दीबाजी भी कर रहे हो लेकिन यहाँ पर स्ट्रेस नहीं आने दे रहे हो।
हम्म,
प्रैक्टिस हो रही कि नहीं? एक एग्जामिनेशन में जब एक स्टूडेंट जाता है तो उसको ये सिखाया जाता है कि बेटा देखो, स्पीड को मेंटेन करो, राइटिंग बिल्कुल परफेक्ट होनी चाहिए, राइटिंग चेंज नहीं होनी चाहिए कि स्पीड बढ़ाओ और राइटिंग गायब।
राइटिंग गायब हो गई।
मतलब वो एग्जामिनर खुद ही समझ ना पाए कि क्या लिखा हुआ है बच्चे ने, है ना। आपकी वर्ड्स, आपके सेंटेंस पूरी तरह से समझ में आने चाहिए, शब्द बहुत अच्छे सुंदर होने चाहिए, राइटिंग स्पीड ज़्यादा होनी चाहिए। इसका मतलब है कि आप यहाँ से स्ट्रेस फ्री रहोगे तभी तो करा सकते हो। अच्छा, यहाँ से अगर तनाव में रहोगे तो आपकी तीनों चीज़ गड़बड़ हो जाएगी। तो आपको दिन में ज़्यादा ट्रेनिंग मिल रही है, ज़्यादा आपको चीज़ें मिल रही हैं, ज़्यादा प्रयोग करने के टाइम मिल रहे हैं, सिचुएशन मिल रही है। जो दिन भर घर में बैठा हुआ है, जिनके चार नौकर लगे हुए हैं, उनको क्या है एक्सपेरिमेंट करना? कुछ नहीं। टीवी देख रहे हैं, बस पानी भी आ जा रहा है, सब कुछ आ जा रहा है, कोई मैनेजमेंट नहीं, गालियाँ भी दे रहे हैं अपने हेल्पर्स को। लेकिन हम लोगों को ज़्यादा टाइम मिल सकता है एक्सपेरिमेंटेशन के लिए। हालांकि उनको भी मिल सकता है, वो हेल्पर को भी ज़्यादा मैनेज करने में लगा सकते हैं, लेकिन नहीं लगाते क्योंकि धन है और दिमाग है नहीं। By the way, perfect health के लिए दिन के रूटीन में जो मेंटल मैनेजमेंट है वो वन ऑफ द बेस्ट है। जब आप घर में आए तो अब घर में आपका खाना, एक्सरसाइज, रात में सोने के पहले जो मूवमेंट है वो सब परफेक्ट होनी चाहिए। बस अगर आपको डीप स्लीप मिल गई, मॉर्निंग में आपका रूटीन सही हो गया और डे टाइम में आपके एक्सपेरिमेंट हो रहे हैं, तो और चाहिए क्या आपको? हो गया, इससे अच्छा क्या?